हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ ये क्वेश्चन class 8 की maths की बुक से चैप्टर नंबर 9 एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन से चैप्टर लिया गया है, क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हम देखेंगे कि दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं। तो कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए और video को अंत तक देखिए ताकि आपको सही से समझ में आए। चलिए शुरू करते हैं। तो हमारे पास ये question number 4 भी है, subtract 3xy plus 5yz minus 7zx from 5xy minus 2yz minus 2zx plus 10xyz। इस क्वेश्चन को दो तरीके से किया जा सकता है। पहला बाय कॉलम मेथड, दूसरा बाय हॉरिजॉन्टल मेथड। मैं दोनों से करके आपको बताऊंगा, आपको जो मेथड अच्छा लगे आप उससे क्वेश्चन को करना। चलो फिर बाय कॉलम मेथड, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसमें बताने वाला हूँ कि कॉलम मेथड में हम इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे। अब देखो, जो फ्रॉम शब्द लिखा हुआ है इसके बाद वाला जो नंबर होता है इसी को हम टॉप में लिखते हैं। इसमें से ही हमको इसको सब्ट्रैक्ट करना होता है। ये कैसे पता चलेगा? फ्रॉम लिखा है उसके बाद का जो नंबर है वो पहले लिखा जाएगा। मतलब ये जो five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z है, इसको पहले लिखना पड़ेगा आपको। इसी में से आपको सब्ट्रैक्ट करना है। बहुत स्टूडेंट यहीं पर गलती करते हैं। तो चलिए राइट करते हैं। Five x y minus two y z plus minus two z x plus ten x y z, ठीक है। तो ये हमारे पास हमने पहला टर्म लिख लिया, पहला एक्सप्रेशन लिख लिया। अब दूसरा ये है, दूसरा लिखने में हमें ये ध्यान देना पड़ता है कि जो लाइक टर्म हो उनको उनके ही नीचे लिखा जाए। लाइक टर्म का मतलब होता है कि जो वेरिएबल हो वो सेम सेम हो। जैसे यहाँ पर क्या है, एक्स वाई है और यहाँ पर क्या है, एक्स वाई है, तो इसको हम इसके नीचे राइट करेंगे थ्री एक्स वाई। अब यहाँ पे क्या लिखा है, फाइव वाई जेड, तो वाई जेड यहाँ पर है तो इसके नीचे लिखेंगे प्लस फाइव वाई जेड। फिर इसके बाद लिखा हुआ है माइनस सेवन जेड एक्स, तो जेड एक्स के नीचे लिखेंगे माइनस सेवन जेड एक्स, ठीक है। अब हमें यहाँ पर क्या करना पड़ता है कि साइन चेंज करना पड़ता है, क्योंकि subtraction कर रहे हैं तो ये प्लस है माइनस हो जाएगा, ये प्लस है माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अब देखो 5 का जो नंबर है वो बड़ा है तो साइन पॉजिटिव है तो यहाँ पर पॉजिटिव आएगा। 5 माइनस थ्री करेंगे तो 2 हो जाएगा। बाकी ये एक्स वाई को हम ऐसे ही लिखते हैं। subtraction करते समय इन नंबरों से हम subtraction करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर यहाँ पर देखो लिखा हुआ है टू वाई जेड, ये माइनस साइन में है, फाइव वाई जेड ये भी अब माइनस साइन हो गया। तो साइन जब सेम सेम होता है तो एडिशन हो जाता है, साइन सेम यही रहेगा माइनस का, साइन सेम सेम है तो एडिशन कर लेंगे, टू प्लस फाइव कितना हो जाएगा सेवन, सेवन वाई जेड, ठीक है। अभी यहाँ पर क्या है देखो, एक माइनस टू जेड एक्स है और प्लस सेवन जेड एक्स है, तो जो नंबर बढ़ा है वो सेवन, तो साइन लिया जाएगा प्लस का, और सेवन माइनस टू करेंगे तो आ जाएगा फाइव जेड एक्स। और फिर टेन एक्स के लिए कुछ है नहीं तो इसको ऐसे ही राइट कर लेंगे टेन एक्स वाई जेड। तो यही हमारा इस subtraction का आंसर होगा। ये आंसर है बाई कॉलम मेथड से। कैसे है? बाई कॉलम मेथड से है। तो चलिए अब हम दूसरा मेथड करके बताते हैं, Second method by horizontal method, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, देखो फ्राम से बाद में जो लिखा है इसको मैं सबसे पहले लिखना है, यानी हम राइट करेंगे five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z. अब चूंकि subtraction करना है तो सबसे पहले आप यहाँ पर एक बिग ब्रैकेट लगाओगे और फिर यहाँ पर subtraction के लिए माइनस साइन लगाओगे, फिर से बिग ब्रैकेट लगाओगे। अब ये राइट करोगे three x y plus five y z minus seven z x. एक बार जब आपने इसको ऐसे ही लिख लिया तो होगा क्या कि इसका ब्रैकेट आपको हटा देना है और जैसे है वैसे ही लिख देना है इस ब्रैकेट का। तो ऐसे लिख देंगे five x y minus two y z minus two z x plus ten x y z. अब इसमें क्या होता है कि ये जो माइनस है ये जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो सबके साइन बदल देगा। क्यों? क्योंकि प्लस इंटू माइनस माइनस होता है और प्लस इंटू प्लस प्लस होता है। तो अभी इसका भी साइन, इसका भी साइन, इसका भी साइन बदल जाएगा। अभी देखो यहाँ पे प्लस साइन है, वो लिखा नहीं है, तो प्लस होने की वजह से ये माइनस हो जाएगा, क्योंकि plus into minus minus three x y. अब ये माइनस और ये प्लस मल्टीप्लाई होगा तो plus into minus minus five y z, और फिर ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा प्लस सेवन जेड एक्स। अगर आप ये वाला स्टेप कर ले गए तो आपके लिए बाकी सब आसान है। तो अभी देखो ये है फाइव एक्स वाई, इसको एक साथ राइट कर लो फाइव एक्स वाई, फिर ये लिख लो एक्स वाई वाला term minus three x y, फिर आप माइनस टू वाई जेड, और फिर आप लिख लो माइनस फाइव वाई जेड, फिर आप ये लिख लो माइनस टू जेड एक्स, और फिर आप ये लिख लो प्लस सेवन जेड एक्स, और आखिरी में ये बच जाता है प्लस टेन एक्स वाई जेड। ठीक है, दिखाई दे रहा है? हाँ। तो अब आपको क्या करना है, देखो ये दोनों सेम सेम है, तो five x y minus three x y करेंगे तो कितना बचेगा, टू एक्स वाई। ठीक है, माइनस वाई जेड और माइनस फाइव वाई जेड होगा, minus two y z minus five y z minus seven y z. ठीक है, यहाँ पर देखो माइनस टू जेड एक्स है प्लस सेवन जेड एक्स है, तो प्लस में से टू माइनस हो जाएगा तो बचेगा प्लस फाइव जेड एक्स, और ये एज इट इज हो जाएगा plus ten x y z. ठीक है, तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। कितना आंसर आएगा, two x y minus seven y z plus five z x plus ten x y z. तो ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्टूडेंट्स, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में आप लोगों को समझा पाया होगा। अगर ये video आप लोगों को अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये video आपको कैसा लगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।